नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का आपके अपने YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दिन भर की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके जानेंगे दिन भर की सभी बड़ी अपडेट्स। इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में आगे बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके पास में ही बने बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा। और अगर आप लोगों को आगे ये वीडियो पसंद आए तो एक प्यार भरा लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा। दरअसल दोस्तों, पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, राहुल गांधी के फैन हुए हैं बीजेपी के कार्यकर्ता, साथ में लगाए हैं जय सियाराम के नारे। वीडियो शेयर कर congress पार्टी ने किया है बड़ा दावा। राजस्थान में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के अंतिम कुछ दिन बाकी हैं, इसके बाद यात्रा दिल्ली और हरियाणा की ओर प्रस्थान करेगी। राजस्थान में राहुल गांधी के समर्थन में कई जगह पर भारी भीड़ देखने को मिल रही है। सचिन पायलट के इलाके दौसा में जब यात्रा पहुंची तो बड़ी संख्या में लोग राहुल गांधी की यात्रा को देखने के लिए उत्सुक यहां पर दिखाई दिए। सड़क पर भारी भीड़ के साथ ही आसपास के घरों की छतों पर भी लोग खड़े रहे। इस बीच राहुल गांधी की यात्रा दौसा में बीजेपी दफ्तर के बाहर से भी गुजरी, जहां पर कई लोग राहुल गांधी की तरफ हाथ हिलाते हुए दिखाई दिए। और इसके साथ ही congress पार्टी ने एक वीडियो शेयर करते हुए दावा किया है कि बीजेपी के कार्यकर्ता राहुल गांधी के फैन हो गए हैं और एक साथ यहां पर जय सियाराम के नारे भी उन्होंने लगाए हैं। ये यहां पर खबर है दोस्तों। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने तेजस्वी यादव को अभी सीएम बनाने की कर दी है मांग। 2025 में नहीं, अभी ही तेजस्वी यादव को गद्दी सौंपने की दे दी है नीतीश कुमार को उन्होंने सलाह। जी हां दोस्तों, नीतीश कुमार ने जब अपने पुराने और लंबे समय तक सहयोगी रहे भाजपा से गठबंधन तोड़ा तो उन्होंने आरोप लगाया कि भगवा पार्टी ने बिहार में उनकी पार्टी जेडीयू को खत्म करने की कोशिश की है। जेडीयू नेताओं ने विधानसभा चुनाव में चिराग मॉडल से होने वाले नुकसान का जिक्र किया, लेकिन हाल में जब नीतीश कुमार ने महागठबंधन के विधायकों और विधान पार्षदों की बैठक में 2025 के चुनाव के लिए तेजस्वी यादव को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया तो सभी को यहां पर उन्होंने चौंका दिया। और वहीं मुख्यमंत्री को करीब से जानने वाले लोग इसे एक साधारण घोषणा की तरह से नहीं देख रहे हैं। बिहार के लोग भी इसके पीछे की सियासी चाल को पढ़ने की लगातार कोशिश कर रहे हैं। और वहीं इस बीच नीतीश कुमार के पूर्व सहयोगी और चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने जो बयान दिया है वह शायद आरजेडी के तमाम नेताओं और कार्यकर्ताओं को भी काफी पसंद आया। अपनी जन सुराज पदयात्रा के दौरान यहां पर प्रशांत किशोर ने नीतीश कुमार से कहा है कि तेजस्वी यादव को बिहार का मुख्यमंत्री बनाने के लिए जेडीयू को 2025 तक का इंतजार नहीं करना चाहिए। उनके गठबंधन में आरजेडी की सबसे बड़ी हिस्सेदारी है। नीतीश कुमार को उन्हें अभी ही मुख्यमंत्री बनाना चाहिए, ये यहां पर मांग कर दी है प्रशांत किशोर ने। दोस्तों, इस बीच एक और अपडेट की तरफ चलते हैं।
कानून मंत्री के तंज पर सीजीआई ने दिया है करारा जवाब, बोले कोई केस छोटा नहीं, विंटर ब्रेक में नहीं बैठेगी कोई भी बेंच। जी हां दोस्तों, सरकार और सुप्रीम कोर्ट के बीच में लगातार तनातनी देखने को मिल रही है। केंद्र सरकार से सुप्रीम कोर्ट का टकराव लगातार बढ़ता ही जा रहा है। कानून मंत्री ने संसद में सुप्रीम कोर्ट को नसीहत दी तो सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़ ने सरकार को करारा जवाब दे दिया है। उनका कहना था कि कोई भी केस छोटा नहीं होता और विंटर ब्रेक में कोर्ट के चलने के सवाल पर उनका कहना था कि इस दौरान कोई भी बेंच नहीं बैठने जा रही है। दरअसल दोस्तों, कानून मंत्री ने बीते दिन अदालतों में लंबित केसों को लेकर के सुप्रीम कोर्ट पर तीखा हमला किया था। उनका कहना था कि सरकार कोर्ट के कामों में दखल नहीं देना चाहती, लेकिन पाँच करोड़ केस देश की विभिन्न अदालतों में पेंडिंग है। सरकार की चिंता इसको लेकर के है, जिस पर यहाँ पर सीजीआई डी वाई चंद्रचूड़ ने सरकार को करारा जवाब दिया है। दोस्तों, इस बीच एक और अपडेट आ रही है सामने। congress पार्टी के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने पूछा, चीन से आखिर क्यों डरते हैं प्रधानमंत्री मोदी? जी हां दोस्तों, खबर बताते चलें, congress के नेता राहुल गांधी के चीन से युद्ध के खतरे वाले बयान के बाद यहां पर congress के राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह ने सवाल किया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चीन की सरकार और उसकी सेना से आखिर डरते क्यों हैं। दरअसल दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, अपनी भारत जोड़ो यात्रा से इतर प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए राहुल गांधी ने हाल ही में दावा किया था कि चीन युद्ध की तैयारी कर रहा है, जबकि भारत सरकार सो रही है और खतरे को नजरअंदाज करने की कोशिश कर रही है। राहुल गांधी के इस बयान के बाद congress और भाजपा के नेताओं के बीच में जुबानी जंग सी छिड़ गई और इस बीच यहां पर दिग्विजय सिंह की तरफ से यह बयान सामने आया है। दोस्तों, इस बीच एक और अपडेट की तरफ चलते हैं। भारत जोड़ो यात्रा के जरिए बीजेपी के खिलाफ राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे की जुगलबंदी, जयराम रमेश बोले तेज हो रही है congress पार्टी की धार। जी हां दोस्तों, खबर बताते चलें, congress पार्टी के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश ने कहा है कि भारत जोड़ो यात्रा के जरिए राहुल गांधी ने पार्टी के राजनीतिक नैरेटिव को धारदार बनाने की पूरी कोशिश की है और पार्टी खुद को राजनीतिक ताकत के रूप में फिर से स्थापित करेगी। उन्होंने कहा है कि यात्रा ने यह सुनिश्चित कर दिया है कि congress अब देश में राजनीतिक नैरेटिव स्थापित कर रही है और भाजपा अब congress के द्वारा तैयार की गई पिच पर खेलने के लिए मजबूर हो गई है। जयराम रमेश ने आगे कहा है कि congress की सराहना की गई, आलोचना की गई, प्रशंसा की गई, गाली दी गई, इसका मतलब यह है कि हम बचाव की मुद्रा में थे। भाजपा जो कह रही थी या जो कर रही थी हम हमेशा उस पर प्रतिक्रिया दे रहे थे, लेकिन भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से मुझे लगता है कि हम राजनीतिक नैरेटिव को शर्तों पर निर्धारित करने में काफी हद तक सफल हुए हैं। और यहाँ पर यह करारा हमला जयराम रमेश ने भाजपा पर बोला है। इस बीच एक और बड़ी खबर दोस्तों आप लोगों को बताते चलें, congress ने कहा कि अगले महीने आठ से नौ दिन पंजाब में भारत जोड़ो यात्रा निकाली जाएगी। जी हां दोस्तों, congress की पंजाब इकाई के अध्यक्ष अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग ने कहा है कि राहुल गांधी के नेतृत्व वाली पार्टी की भारत जोड़ो यात्रा अगले महीने पंजाब पहुंचेगी और जम्मू कश्मीर में प्रवेश करने से पहले आठ से नौ दिनों तक राज्य में यहां पर यात्रा करेगी। उन्होंने कहा है कि उन्होंने यात्रा की तैयारियों के बारे में पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं से चर्चा की है। पार्टी सूत्रों के अनुसार कन्याकुमारी से कश्मीर तक की यात्रा के पंजाब चरण की तारीखों को अंतिम रूप यहां पर दिया जा रहा है। जानकारी के लिए बताते चलें, यात्रा 7 सितंबर को कन्याकुमारी से शुरू हुई थी और अब तक यात्रा के 100 दिन से भी ज़्यादा पूरे हो चुके हैं। यात्रा अब तक आठ राज्यों तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान से होकर के गुजरी है। इस समय की बड़ी खबर थी। एक और अपडेट जान लेते हैं। महाराष्ट्र में विपक्षी एमवीए ने दिखाई है अपनी पूरी ताकत। राज्यपाल मुख्यमंत्री के खिलाफ हल्ला बोल जुलूस में उमड़ी है भारी संख्या में भीड़। खबर बताते चलें, विपक्षी महाविकास आघाड़ी समान विचारधारा वाले दलों और अन्य संगठनों और समूह ने महापुरुषों के बार-बार अपमान के विरोध में दक्षिण मुंबई में एक विशाल हल्ला बोल जुलूस निकाला और राज्य के राज्यपाल को तुरंत उनके पद से हटाने की मांग की है। जुलूस में लगभग ढाई से तीन लाख लोगों की मौजूदगी में भायखला से शुरू हुआ और छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल के पास में यहाँ पर लगभग पाँच किलोमीटर के बाद समाप्त हुआ। और वहीं इस दौरान राष्ट्रवादी congress पार्टी के अध्यक्ष शरद पवार ने कहा है कि जुलूस की भीड़ सरकार के लिए एक चेतावनी है कि अगर उन्होंने अभी भी लोगों की भावनाओं पर ध्यान नहीं दिया तो जनता उन्हें सबक सिखाएगी और लोकतांत्रिक तरीके से उखाड़ फेंकेगी। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की सभी बड़ी खबरें थीं, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, ताकि आप सभी के दोस्त भी इन सभी मुख्य समाचारों को जान सकें। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।